हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। आपको बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में Meena Yadav Vlogs में। आज देखिए मैं भिंडी की सब्ज़ी बनाने जा रही हूँ, ग्रेवी वाली। तो पहले मैं भिंडी छांट लेती हूँ, अच्छे से छांट लिया भिंडी। अब उसके बाद इसको धो लूँगी, दो तीन पानी से धो लेती हूँ मैं इसको अच्छे से। देखिए धो रही हूँ मैं इसको, धो लेते अच्छे से। फिर उसके बाद निकाल लेती हूँ। देखिए निकाल लेते हैं पानी से। मैं अच्छे से धो के निकाल रही हूँ इसको पानी से। अब इसको काट लेती हूँ थोड़ा आगे पीछे थोड़ा। मैं इस तरफ दूध चढ़ाई हुई थी तो, तो उबल गए थे, तो उसको मैंने सोचा थोड़ा डोला देती हूँ। अब देखिए मैं भिंडी काट रही हूँ, इसको आगे पीछे का काट लेते हैं, ऐसे काट लीजिए आगे पीछे से। उसके बाद मैं इसको बीच से चीरा लगाऊंगी, बीच से कट कर दीजिए, चीरा लगा दीजिए। देखिए मैं काट रही हूँ, पहले आगे पीछे का काट लेती हूँ, फिर बीच से काट के और इसके बाद मैं इसमें हल्दी नमक जी हल्दी नमक धनिया पाउडर, लाल मिर्च और बेसन डालूँगी। दो तीन चम्मच बेसन डाल रही हूँ। अब अगर आप चाहे तो आप दही में भी बना सकते हैं, ये दही से भी बनता है, लेकिन मेरे घर में बच्चे और मेरे हस्बैंड दही खाते नहीं हैं। इसके साथ कोई रेसिपी में मैं दही डाल दूँ तो उनको अच्छा नहीं लगता है। आप चाहे तो बना सकते हैं उसमें भी। तो मैं इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। देखिए मिक्स कर रही हूँ, चारों तरफ से अच्छे से घुमा के मिक्स कर लेती है इसको। तब तक मैं उस तरफ कढ़ाई चढ़ा के तेल चढ़ा दिया है, कढ़ाई चढ़ा दिया हूँ मैं उस तरफ। देखिए अभी इसको डालूँगी तेल में। पहले देख लेती हूँ तेल गरम है या नहीं। देखिए मैं देख रही हूँ, फिर गरम है तेल तो मैं इसमें डाल देती हूँ, सारे डाल देती हूँ अच्छे से। देखिए मैं डाल रही हूँ, एक ही बार में सब डाल दिए हैं। और डाल के इसको अच्छे से घुमा घुमा के मिक्स मिक्स कर दीजिएगा तेल में, चारों तरफ से घुमा घुमा के।
तेल इसमें अच्छे से सोख ले इस तरह से। थोड़ा इसको करारी होने तक भूनेंगे इसमें तेल में। थोड़ी थोड़ी देर पे पलटाते रहेंगे। नहीं पलटाएँगे तो इसमें बेसन है, वो चिपकने के डर रहता है, फिर चिपक जाता है कढ़ाई में। तो थोड़ी थोड़ी देर पे घुमाते रहिएगा। मैं घुमा रही हूँ देखिए इस तरह से। अब इधर देखिए मैं दो टमाटर, अदरक, हरी मिर्च ले लिया हूँ, इसको पेस्ट बनाऊँगी। इसको पेस्ट बना के फिर डालूँगी इसमें। देखिए तब तक इस तरफ़ हो गई है ये। इस तरह से बनाना है, देखिए बन पकाना है इसको। ये पक चुकी है, मैं इसको निकाल लेती हूँ अच्छे से। अगर आप चाहे तो ऐसे भी खा सकते हैं। मैं कितने बार ऐसे भी बनाई हूँ। ऐसे भी मेरे बच्चे खा लेते हैं अच्छे से। ऐसे भी अच्छा लगता है, आप अगर चाहे तो ऐसे भी खा सकते हैं। अब निकाल लिया है सारा इसमें से, निकाल के रख दिया हूँ साइड में। देखिए अच्छा लग रहा है ना, कितना अच्छा लग रहा है। अब इसमें मैं तेल डाल दिया हूँ, देखिए, और उसके बाद इसमें जीरा डाल रही हूँ, अजवाइन डाल दिए थोड़ा से। जीरा मुझे कम लग रहा था, मैं दोबारा डाल दिए है। और अजवाइन डालूँगी अब थोड़ा से क्रेश करके। तो ऐसे हथेली पे थोड़ा सा क्रेश कर लीजिएगा। देखिए मैं करके डाल रही हूँ, डाल दिए। थोड़ा सा इसको चटकने देते, फिर इसमें डालूँगी प्याज। दो प्याज काट के डाल दिए इसमें। देखिए प्याज प्याज भून रही है। इसको पकाएँगे प्याज को अच्छे से। जब तक गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाती तब तक इसको पकाना है, नहीं तो थोड़ा मीठापन रहता है। इस तरह मेरी बेटी शूट कर रही थी तो मुझे थोड़ा हँसी लग गई है। तो इसके बाद देखिए थोड़ा सा प्याज पक गए, मैं थोड़ा सा तब तक हल्दी डाल रही हूँ, लेकिन प्याज अभी पके नहीं है, थोड़ा सा और पकाऊंगी मैं इसको। देखिए पक रही है प्याज। अब इसमें डाल दिया हूँ मैं धन, वो सॉरी लाल मिर्च, क्योंकि मैं पेस्ट बनाई हूँ तो उसी में सब कुछ डाल दी हूँ, तो इसलिए इसमें कुछ नहीं डालूँगी, सिंपल से। ये देखिए ये रहा पेस्ट, इसी में सब कुछ डाल के पेस्ट बनाई हूँ। अब ये पेस्ट को डाल देते हैं।
इसको पकने देती हूँ। सारा पेस्ट डाल दिया हूँ मैं। अब इसको भूनेंगे। भुनना तब तक है जब तक इसमें से तेल ना निकल जाए। तेल ऊपर अपने आप आने लग जाता है, तब तक भुनना है। देखिए थोड़ा से भुन गए हैं। उसके बाद इसमें मैं दो चम्मच बेसन डालूँगी और ऐसे बेसन छिड़क के डालिएगा, नहीं तो गुठलियाँ हो जाती है इसमें। देखिए डाल के तुरंत मिलाना है, इसको मिक्स करना है इस तरह से, जैसे मैं कर रही हूँ ऐसे आप मिक्स करिए। और इसको थोड़ा पकने देते हैं, थोड़ा सा पकाऊंगी इसको जब तक इसमें तेल ऊपर नहीं आ जाए। देखिए इस तरह से ये पक चुकी है। देखिए ऐसे तेल दिख रही होगी आपको। अब इसमें डालना है पानी। जितना ग्रेवी आपको रखना है इसमें उस हिसाब से आप पानी डाल सकते हैं इसमें। मैं इसमें और पानी डालूँगी। देखिए आपको जितना चाहिए इतना आप डाल सकते हैं, जितना ग्रेवी रखना है उस हिसाब से। मैं पानी डाल रही हूँ। देखिए अब मैं चेक कर रही हूँ कि पानी ठीक है या नहीं। मुझे कम लग रहा है थोड़ा सा, तो मैं थोड़ा सा और डालूँगी अपने हिसाब से। आप अपने हिसाब से बना सकते हैं, आपको जितना ग्रेवी रखना है, थिक रखना है या फिर थोड़ा सा तली रखना है। मुझे कम लगा था, मैं थोड़ा सा और डाल रही हूँ। देखिए बस इतना हो गया मेरे हिसाब से, इतना ठीक है। अब मैं इसमें डालूँगी स्वाद अनुसार नमक। आप अपना स्वाद अनुसार नमक डालें। मैं नमक डाल रही हूँ, मैं लास्ट में नमक डालती हूँ, शुरू में मुझे पता नहीं चलता है, अंदाज़ा नहीं लगता है। देखिए नमक डाल के मिला दिए। अब इस तरफ में तब वो पकने के लिए रख दिया हूँ, तब तक मैं थोड़ा आटा गूंद रही हूँ, क्योंकि आप चावल रोटी किसी के साथ भी खा सकते हैं, अच्छा लगता है। मैं रोटी बनाऊँगी तो मैं आटा गूंद लेती तब तक। देखिए ये हो चुकी है, उबल चुकी है। तो इसमें मैं ये डाल देती हूँ अब भिंडी। देखिए मैं डाल रही हूँ, डाल दिया सारा। अब इसको मिक्स करके थोड़ी देर और पकाऊंगी मैं इसको। देखिए थोड़ी देर थोड़ा सा पकाऊंगी, क्योंकि बेसन डाला है इसमें तो थोड़ा सा लिपट जाए सब्जी में, अच्छा लगेगा। तो मैं थोड़ी देर के लिए ढक दूँगी, तब तक फिर से आटा गूंद लेती हूँ, मतलब मसल लेते थोड़ा सा। हमारी सब्ज़ी अब ये देखिए तैयार है। आप ये अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक के लिए थैंक यू सो मच. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।